शनिवार को भारत की साइबर सुरक्षा एजेंसी ने कहा कि देश में आरोग्य सेतु मोबाइल ऐप के नाम पर ऑनलाइन धोखाधड़ी के मामले में तेजी आई है। कोविड-19 महामारी के दौरान इंटरनेट यूज़र्स की जिज्ञासा का लाभ उठाकर ठग उनके साथ साइबर धोखाधड़ी कर रहे हैं। एजेंसी ने आगे कहा कि साइबर अपराधी विश्व स्वास्थ्य संगठन से जुड़ी लिंक और लोकप्रिय वीडियो कांफ्रेंस साइटों जैसे जूम आदि से मिलते जुलते लिंक बनाकर लोगों की संवेदनशील सूचनाएं चुरा रहे हैं। भारतीय कंप्यूटर इमरजेंसी प्रतिक्रिया दल के जारी किए गए परामर्श की प्रति में एजेंसी ने कहा कि Aarogya Setu App के नाम पर साइबर धोखाधड़ी के मामले बढ़े हैं। अपराधी एसआर विभाग, सीईओ या अन्य किसी जानकारी व्यक्ति का नाम लेकर उपभोक्ताओं को ये कहकर निशाना बनाते हैं कि आपका पड़ोसी संक्रमित हो गया है, देखिए और कौन-कौन प्रभावित हैं, क्या आपके संपर्क में आया कोई भी व्यक्ति संक्रमित हुआ है। Aarogya Setu App का उपयोग करने के दिशा निर्देश आदि बहानों का उपयोग करते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Aarogya Setu App यूजर को ये बताने के लिए कि उसके आसपास कौन-कौन संक्रमित हुआ है, ये बताने के लिए फ़ोन के ब्लूटूथ और जीपीएस का इस्तेमाल करता है। परामर्श में कहा गया है कि हाल में हो रहे साइबर अपराधों में अपराधी इस महामारी का लाभ उठाते हुए लोगों से उनकी संवेदनशील सूचनाएं हासिल कर रहे हैं। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.